प्राथमिक एवं माध्यमिक शालाओं में कक्षा तीन, चार एवं छः व सात में जो रिजल्ट शीट है वो किस प्रकार से तैयार किया जाना है, इस संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश और निर्देश राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा जारी किए गए हैं, जिसमें बताया गया कि इन कक्षाओं का जो वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक है वो किस प्रकार से तैयार किया जाएगा। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जो रिजल्ट शीट है इसमें क्या बड़ा परिवर्तन किया गया है, साथ ही जो रिजल्ट शीट है वो हमें कहाँ से प्राप्त होगी। सबसे पहले हम समझ लेते हैं, जैसे जो राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा आदेश जारी किया गया है, जिला परियोजना समन्वयक समस्त जिलों के नाम जारी किया गया है, जिसमें बताया गया कि इन कक्षाओं का जो वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक है वो कैसे तैयार होगा। कक्षा तीन, चार, छह व सात इनका जो वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक है या कहें रिजल्ट शीट है वो कैसे तैयार होगा। इसमें समझने वाली बात है, सबसे पहले हम समझते हैं कि इसमें बड़ा परिवर्तन क्या किया गया है। तो इसमें एक बहुत ही बड़ा परिवर्तन किया गया है और वो है शैक्षिक क्षेत्र एवं सहशैक्षिक व व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का जो मूल्यांकन है, इसके लिए पृथक पृथक सीट इसमें दी गई है। जैसे शैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है इसके लिए अलग सीट में हमें प्रविष्टि करना है, वहीं सहशैक्षिक क्षेत्र व व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का जो मूल्यांकन है इसकी प्रविष्टि हमें अलग से जो सीट इसमें दी गई है उसमें करना होगा और जो सीट है आपको वरिष्ठ कार्यालय से प्राप्त हो जाएगी। जैसे हम आदेश देखें तो आदेश डीपीसी कार्यालय के लिए जारी किया गया है राज्य शिक्षा केंद्र से, जिसमें निर्देशित किया गया है कि इस साइज में जो सीट है वो ए फोर और ए थ्री साइज में उपलब्ध कराया जाए प्रत्येक शालाओं को। तो आपको निश्चिंत रहना है, आपको जो प्रपत्र हैं वो अपने वरिष्ठ कार्यालय से मिल जाएंगे। आइए देखते हैं कि इसमें जो रिजल्ट है वो किस प्रकार से तैयार करना है और जो सीट है इसमें अधिभार की गणना किस प्रकार से की जाएगी। जैसे सबसे पहले हम बात करें कक्षा चार, छह व सात की, तो रिजल्ट शीट में इन कक्षाओं में प्रविष्टि कैसे होगी। तो इसमें जो प्रविष्टि है सबसे पहले मासिक टेस्ट की होगी और मासिक टेस्ट चार माह लिया गया था। ओवरऑल यदि हम देखें तो 40 अंक का मासिक टेस्ट हुआ था। अब 40 अंक में छात्रों के जो भी प्राप्तांक है इसका 10 प्रतिशत अधिभार निकालकर आपको इस रिजल्ट शीट में प्रविष्टि करना होगा। अधिभार कैसे निकालेंगे इसे हम वीडियो में आगे देखेंगे। इसके बाद में हम बात करते हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन की, तो अर्धवार्षिक मूल्यांकन का 20 प्रतिशत अधिभार भी आपको निकालना है। जैसे हम बात करें अर्धवार्षिक मूल्यांकन की, तो 60 अंक का जो प्रश्न पत्र था वो आया था, तो 60 अंक में से छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे उन प्राप्तांकों के आधार पर आपको 20 प्रतिशत अधिभार निकालना है। इसके बाद में हम बात करें वार्षिक परीक्षा लिखित मूल्यांकन की, तो इसमें जो अधिकतम अंक दिए गए थे 60 अंक है, तो इसमें कोई भी आपको कन्वर्ट नहीं करना है। 60 अंक में से जो भी छात्र के अंक होंगे वो आपको सीधे रिजल्ट शीट में लिखना है। इसके बाद में जो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट की यदि हम बात करें तो 40 अंक का स्थानीय कक्षाओं में प्रोजेक्ट दिया गया था तो 40 अंक में से छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे, इन प्राप्तांकों के आधार पर 10 प्रतिशत अधिभार आपको निकाल कर रिजल्ट शीट में दर्ज करना है। इस प्रकार से हम देखें तो प्रति विषय जो योग होगा, पूर्णांक होगा, वो 100 अंक आ जाएगा। अब हम बात करें कक्षा तीन की तो कक्षा तीन में मासिक मूल्यांकन नहीं हुआ था तो आपको मासिक मूल्यांकन वाले जो कॉलम है उसमें डैश करना है। इसी प्रकार यदि हम बात करें प्रोजेक्ट की तो प्रोजेक्ट भी नहीं हुआ था तो प्रोजेक्ट वाले कॉलम में भी आपको डैश करना है। शेष यदि हम देखें तो इसमें जो आकलन है बीसवें सप्ताह का, उसका आपको अंक निकालना था और इन अंकों को अर्धवार्षिक मूल्यांकन जो कि 40 अंक का रहेगा इसमें कन्वर्ट कर देना था। तो 40 अंक में छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे अर्धवार्षिक मूल्यांकन में वो आपको रिजल्ट शीट में दर्ज करना है। और इसके बाद में वार्षिक परीक्षा जो कि 60 अंक की थी, 60 अंक में से जो भी छात्र के प्राप्तांक होंगे वो आपको रिजल्ट शीट में दर्ज कर देना है। तो इस प्रकार से भी कक्षा तीन में यदि हम देखें तो प्रति विषय जो पूर्णांक है वो 100 अंक हो जाएंगे। इसके अतिरिक्त इसमें हम देखें तो एक महत्वपूर्ण निर्देश और दिया गया है कि यदि छात्र का कोई अतिरिक्त विषय है, अतिरिक्त भाषा है, तो इसके प्राप्तांकों को नहीं जोड़ा जाएगा। साथ ही हम देखें तो इसमें प्रगति पत्रक के संबंध में भी बताया गया है कि कक्षा तीन, चार, छः व सात के जो प्रगति पत्रक हैं वो आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, तो आपको मार्केट से क्रय नहीं करना है। निर्देश जो है वो केवल शासकीय शालाओं के लिए है, अशासकीय शालाओं को उक्त जो सामग्री है वो क्रय करना होगा। इसके बाद में हम देखें तो प्रगति पत्रक किस प्रकार से भरना है इस संबंध में निर्देश दिए गए हैं, जिसमें स्पष्ट रूप से बताया गया कि कक्षा छः व सात के जो समग्र प्रगति पत्रक है इसकी प्रविष्टि के संबंध में जो निर्देश हैं वो पृथक से जारी किए जाएंगे। वहीं कक्षा तीन के लिए प्रगति पत्रक भरने संबंधी जो विस्तृत निर्देश हैं वो जारी किए जा चुके हैं, जो कि कक्षा शिक्षक के द्वारा भरे जाएंगे। और जो निर्देश हैं, जैसे हम देखें कि कक्षा तीन के लिए कुछ इस प्रकार से निर्देश आए हुए थे, जिसमें अर्धवार्षिक मूल्यांकन के जो अंक हैं वो किस प्रकार से कन्वर्ट करना है, आकलन सीट के आधार पर वो निर्देश दिए गए थे। तो इस पत्र के आधार पर जो 6 मार्च 2024 को जारी किया गया था, इस पत्र के आधार पर आपको जो प्रगति पत्रक है कक्षा तीन के वो भरने हैं, कक्षा शिक्षक के द्वारा भरे जाएंगे। वहीं कक्षा छः और सात की यदि हम बात करें तो कक्षा छः व सात के जो निर्देश हैं प्रगति पत्रक भरने संबंधी वो पृथक से जारी किए जाएंगे। तीन चार के जो प्रगति पत्रक हैं कक्षा शिक्षक को भरना है। अब हम आगे देखते हैं, इसमें अन्य और भी महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं। साथ ही इसमें हम देखें जो रिजल्ट शीट है वो भी संलग्न की गई है। इसमें एक और निर्देश है, जैसे हम देखें तो इसमें बताया गया कि वार्षिक परिणाम में सहशैक्षिक एवं व्यक्तिगत सामाजिक गुणों में अंकित ग्रेड को नहीं जोड़ा जाए। तो इसमें जो प्राप्तांक है छात्रों के इन क्षेत्रों के लिए, सहशैक्षिक क्षेत्र, व्यक्तिगत सामाजिक गुणों के मूल्यांकन के लिए, तो इसमें अंकों को जोड़ना नहीं है, ग्रेड को जोड़ना नहीं है। साथ ही रिजल्ट कब तक जारी करना है, कब तक इसकी घोषणा करना है, इसकी तिथि भी बताई गई है। दिनांक 30 मार्च 2024 को छात्रों के वार्षिक परिणाम की घोषणा की जाए। तो इस प्रकार से इसमें विस्तृत निर्देश दिए गए हैं। आइए हम देख लेते हैं कि रिजल्ट शीट किस प्रकार से है और इसमें जो अधिभार की गणना है वो किस प्रकार से करना है। जैसे हम रिजल्ट शीट की बात करें तो इसमें संलग्न की गई है जो कि कुछ इस प्रकार से है। जैसे हम रोटेट करके देखते हैं तो बहुत अच्छे से हम समझ पाएंगे। जैसे कुछ इस प्रकार से जो RESULT_SHEET है वो आपको प्राप्त होगी, आपको अपने वरिष्ठ कार्यालय से RESULT_SHEET प्राप्त होगी। इसके लिए आपको मार्केट से क्रय करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि निर्देश इस प्रकार से जारी किए गए हैं। अब इसमें प्रारंभ में यदि हम देखें तो सामान्य जानकारी है, जिसमें अपनी शाला से संबंधित जो सभी कुछ जानकारी है वो फिल करना होगा। साथ ही इसमें ग्रेडिंग भी दी गई है। ग्रेडिंग में यदि हम देखें तो ए प्लस ग्रेड से लेकर ई ग्रेड तक इसमें दिया गया है। अब इसमें आ, कितने नंबर तक जो ग्रेडिंग है वो नंबर भी, जो अंक हैं वो भी इसमें दिए गए हैं, तो इसमें आपको अधिक परेशानी नहीं होगी। इसे थोड़ा सा जूम करके हम देखते हैं तो और अच्छे से हम समझ पाएंगे। जिसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि सरल क्रमांक दिया गया है, अनुक्रमांक, यहाँ पर आपको रोल नंबर लिखना है। इसके बाद में प्रवेश पंजी क्रमांक जो भी है छात्र का वो लिख देना है, छात्र का नाम, माता का नाम, पिता का नाम और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर अंकित कर देना है। और इसके बाद में कैटेगरी, जो भी छात्र का जाति संवर्ग हो वो आप यहाँ पर फिल कर दें। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मासिक टेस्ट चार माह आ, मासिक टेस्ट हुआ था, जो मासिक मूल्यांकन था चार माह हमने लिए थे और प्रति विषय इसमें हम देखें तो पूर्णांक चालीस अंक हो जाते हैं चार माह के, प्रति माह दस अंक के आधार पर चार माह के चालीस अंक। अब चालीस अंक में से छात्र ने जितने भी अंक प्राप्त किया है वो आपको पहले कॉलम में लिखना है और इसके बाद में इस प्राप्तांक का जो दस प्रतिशत अधिभार है आपको द्वितीय कॉलम में फिल करना होगा। अब अधिभार कैसे निकालते हैं इसे भी हम समझ लेते हैं। जैसे हम देखें अधिभार की गणना, इसके लिए सामान्य सा सूत्र है कि प्राप्तांक गुणा अधिभार बटे पूर्णांक, अर्थात जो छात्र के प्राप्तांक हैं इसमें हमें अधिभार का गुणा करना है। अधिभार दस प्रतिशत निकालना है तो दस प्रतिशत का गुणा कर दें, बीस प्रतिशत निकालना है तो बीस का गुणा करें, चालीस प्रतिशत निकालना है तो चालीस का गुणा करें। जो भी अधिभार हो वो आपको यहाँ पर फिल करना है और पूर्णांक जो भी होगा वो आपको नीचे बटे में लिख देना है। जैसे हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि पूर्णांक, जैसे मासिक टेस्ट की हम बात करें तो मासिक टेस्ट में चालीस अंक पूर्णांक हैं। अब चालीस अंक में से यदि छात्र ने बत्तीस अंक प्राप्त किया है तब इसका दस प्रतिशत अधिभार यदि हमें निकालना है तो प्राप्तांक गुणा अधिभार बटे पूर्णांक, तो यहाँ पर जो प्राप्तांक है बत्तीस अंक, दस प्रतिशत अधिभार हम निकाल रहे हैं तो यहाँ दस का गुणा कर देंगे बटा पूर्णांक, तो पूर्णांक जो है चालीस अंक है। अब यदि इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो जो दस प्रतिशत अधिभार है वो आठ अंक आएगा। इसी प्रकार यदि बीस अंक जो अधिभार है वो निकालना है तो यहाँ पर आपको अधिभार में बदल देना है, बीस लिख देना है। तो ऐसे हम अधिभार की गणना कर सकते हैं। सिंपल सा है, छात्र के जो भी प्राप्तांक हैं इसमें आपको अधिभार का गुणा करना है और बटे में जो पूर्णांक होंगे उसका भाग दे देना है। तो इस प्रकार से अधिभार हमारा निकल कर आ जाएगा। तो हम सीट में देखें तो जैसे यहाँ पर हमें बत्तीस अंक लिया है छात्र ने चालीस में, तो बत्तीस लिख देंगे पहले कॉलम में और बत्तीस का दस प्रतिशत अधिभार आठ अंक होगा तो सेकंड कॉलम में आठ अंक आएंगे। इस प्रकार सभी विषयों का आपको पूर्णांक और इसका अधिभार लिख देना है।
इसके बाद में यहाँ पर आपको इसका योग करना होगा और योग जो अधिभार वाला कॉलम है वही होगा। जैसे यहाँ पर 10 प्रतिशत अधिभार वाला 12 नंबर का कॉलम है तो 12 नंबर का कॉलम इसमें जुड़ेगा, इसके बाद में 14 नंबर, इसके बाद में 16 नंबर और लास्ट में 18 नंबर। तो इस प्रकार से चारों का जो योग है वो आपको 19 नंबर के कॉलम में लिख देना है। इसके बाद में यदि छात्र की कोई अतिरिक्त भाषा हो तब 40 अंकों में से छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे आपको 20 नंबर के कॉलम में फिल कर देना है। आगे हम देखें तो इसमें अर्धवार्षिक मूल्यांकन की प्रविष्टि के लिए दिए गए हैं कॉलम। अब इसमें अर्धवार्षिक मूल्यांकन, जैसे 60 अंक का अर्धवार्षिक पेपर हुआ था, 60 अंक में से छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे वो आपको यहाँ पर लिख देना है और इसका 20 प्रतिशत अधिभार आपको अगले कॉलम में लिखना है। अब जैसे एक एग्जांपल हम लेते हैं कि छात्र ने 60 अंक में से 30 अंक प्राप्त किया है तो पहले कॉलम में जो 21 नंबर का कॉलम है यहाँ पर 30 अंक हमें दर्ज करना होगा और इसके बाद में इसका 20 प्रतिशत अधिभार निकालना है। 20 प्रतिशत अधिभार निकालने के लिए छात्र के जो प्राप्तांक हैं, एग्जाम्पल के लिए 30 अंक प्राप्तांक है, इसमें आपको 20 का गुणा कर देना है तो 30 में 20 का गुणा करेंगे तो 600 हो जाएगा और इसमें हमें पूर्णांक का भाग दे देना है, पूर्णांक जो रहेगा 60 अंक रहेगा तो 600 भागित साठ अंक, तो इस प्रकार से 10 अंक इसमें अधिभार आएगा। तो आपको जो छात्रों के प्राप्तांक हैं वो लिखना है और इसके बाद में 20 प्रतिशत अधिभार जो भी आएगा अगले कॉलम में लिख देना है अर्धवार्षिक मूल्यांकन के लिए। और इसके बाद में 29 नंबर का जो कॉलम है इसमें अधिभार आपको जोड़ना है। अधिभार जैसे हम बात करें 22 नंबर कॉलम, 24 नंबर, 26 नंबर और इसके बाद में 28 नंबर, तो उन चारों कॉलम का जो टोटल होगा आपको 29 नंबर के कॉलम में लिख देना है। अब हम बात करते हैं वार्षिक मूल्यांकन के लिए। इसमें भी आप देखें तो अतिरिक्त भाषा के लिए दिया गया है। अतिरिक्त भाषा यदि छात्र की हो तो 60 अंकों में से छात्र के जो भी प्राप्तांक होंगे वो आपको यहाँ पर लिख देना है। बस शर्तें यहाँ पर निर्देश भी दिए गए हैं कि अतिरिक्त भाषा के जो अंक हैं या अधिभार है वो रिजल्ट में नहीं जोड़ेगा, तो आपको लिखना बस है, इसे जोड़ना नहीं है। आगे हम देखते हैं वार्षिक लिखित मूल्यांकन जो कि 60 अंक का प्रति विषय पेपर हुआ था। अब 60 अंक में से छात्र के जो भी प्राप्तांक हैं आपको सीधे इसमें दर्ज करना है, इसमें अधिभार आपको अंकित नहीं करना है। 60 अंक में से जो भी प्राप्तांक होंगे छात्रों के वो आपको यहाँ पर लिख देना है और इसके बाद में आपको इसका टोटल कर देना है। टोटल जो होगा 31 नंबर कॉलम से लेकर 34 नंबर के कॉलम तक जो भी टोटल होगा आपको यहाँ पैंतीस नंबर के कॉलम में ऐड कर देना है, जोड़ देना है। और इसके बाद में अतिरिक्त भाषा यदि छात्र की रही हो तब आप उसके प्राप्तांक यहाँ पर लिख सकते हैं। प्राप्तांक लिखना है, इसे जोड़ना नहीं है, योग नहीं होगा। आगे हम देखें वार्षिक प्रोजेक्ट कार्य। अब वार्षिक प्रोजेक्ट, यदि प्रोजेक्ट की हम बात करें तो 40 अंक का प्रोजेक्ट था। 40 अंक में से छात्र ने जितने अंक प्राप्त किया है वो आपको पहले कॉलम में लिखना है।
37 नंबर का जो कॉलम है इसमें लिखना है और इसका 10 प्रतिशत अधिभार जो भी आएगा वो आपको अगले कॉलम में लिख देना है। इस प्रकार से सभी विषयों का जो प्राप्तांक है वो लिखना है और अधिभार लिख देना है और इसके बाद में इसका टोटल कर देना है। टोटल जो होगा, जो 10 प्रतिशत अधिभार वाला कॉलम है, जैसे 38 नंबर, 40 नंबर, 42 नंबर और 44 नंबर, इन चारों कॉलम का जो टोटल है आपको 45 नंबर का जो कॉलम है इसमें लिख देना है, योग कर देना है। इसके बाद में इसमें भी यदि अतिरिक्त भाषा हो तो इसके प्राप्तांक आप दर्ज कर सकते हैं। इतनी जानकारी दर्ज कर देने के बाद में अब इसका टोटल आपको करना है और टोटल जो होगा वो आपको यहाँ पर आप देखें, मासिक टेस्ट जो हुआ है 19 नंबर कॉलम, यहाँ पर आपने जो योग किया है इसका योग होगा। इसके बाद में 29 नंबर का जो कॉलम इसमें दिया गया है इसका योग होगा और आ, इसमें 35 नंबर का जो कॉलम दिया गया है इसका योग होगा और लास्ट में 45 नंबर का जो कॉलम है इसका योग। इस प्रकार से चार योग आपको इसमें करना है और 47 नंबर का जो कॉलम है इसमें लिख देना है और छात्र का जो भी योग आएगा, जो भी प्राप्तांक रहेंगे, इन प्राप्तांकों की ग्रेडिंग आपको 48 नंबर का जो कॉलम है इसमें दर्ज करना होगा। ग्रेडिंग दर्ज करने के लिए आप ऊपर देखेंगे कि ग्रेड दिए गए हैं, इस आधार पर आपको ग्रेडिंग इसमें कर लेना है। तो इस प्रकार से शैक्षिक क्षेत्रों की जो RESULT_SHEET है वो आपको तैयार करना होगा। अब हम बात करते हैं शैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन हुआ, इसकी भी पृथक से RESULT_SHEET इसमें दी गई है। जैसे हम RESULT_SHEET देखें, नेक्स्ट शीट में यदि आप देखेंगे तो माध्यमिक शाला के लिए जो रिजल्ट तैयार करना है इसके लिए RESULT_SHEET दी गई है। तो सेम वैसे ही जैसे हमने प्राथमिक शाला के लिए देखा वैसे ही कक्षा छः और सात के लिए आपको रिजल्ट इसमें तैयार करना है। इसमें केवल दो विषय और ऐड हो जाएंगे। साथ ही निर्देश जैसे हम देखें तो पूर्व के अनुसार ही रहेंगे। मासिक मूल्यांकन के लिए 10% अधिभार इसमें ऐड होगा, अर्धवार्षिक मूल्यांकन के लिए 20% अधिभार इसमें ऐड होगा। इसी तरह यदि हम देखें तो वार्षिक मूल्यांकन में 60 अंक में से जो भी छात्र के प्राप्तांक होंगे वो सीधे आपको इसमें अंकित करना है और प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का 10% अधिभार इसमें ऐड करना है। तो इस प्रकार से माध्यमिक शाला के लिए जो RESULT_SHEET है वो आप तैयार कर सकते हैं। इसमें सहशैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है वो कुछ इस प्रकार से सीट आपको प्राप्त होगी, जिसमें सहशैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन एवं व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का जो मूल्यांकन है इसकी ग्रेडिंग, इसके जो अंक हैं वो दर्ज करना है। जैसे आप देखें तो इसमें कॉलम वैसे ही हैं, सरल क्रमांक, अनुक्रमांक, प्रवेश पंजी क्रमांक, विद्यार्थी का पूरा नाम। इसके बाद में सहशैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है इसमें अधिकतम 20 अंकों में से ग्रेडिंग करना होगा। साथ में इसमें हम देखें तो कुल शिक्षण दिवस में छात्र की जो उपस्थिति है वो अंत में आपको दर्ज कर देना है। तो इस प्रकार से हम देखें तो इसमें एक बहुत बड़ा परिवर्तन किया गया है। जो, अ, शैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन है इसकी RESULT_SHEET अलग से दी गई है और जो सहशैक्षिक क्षेत्र व व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का मूल्यांकन है इसकी सीट अलग से दी गई है और जो सीट है आपको अपने वरिष्ठ कार्यालय से प्राप्त होगी, जिसमें आपको 30 मार्च 2024 को अपनी शाला का जो रिजल्ट है, जो वार्षिक परीक्षा परिणाम है वो घोषित करना है। तो आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।